बड़ा बनने के लिए बड़ा सोचो। एक शिक्षाप्रद कहानी। एक बहुत ही गरीब युवक को नौकरी की तलाश में किसी दूसरे शहर जाना पड़ा और वह युवक रेलगाड़ी में सफ़र कर रहा था। वो इतना गरीब था कि उसके घर में कभी कभी ही सब्ज़ी बनती थी, इसलिए उसके पास खाने के लिए केवल रोटियाँ ही थी। आधा सफ़र तय होने के बाद उसे भूख लगी तो वह अपने टिफ़िन से रोटियाँ निकालकर खाने लगा। उसका खाने का तरीका भी कुछ अजीबो गरीब था। वह पहले रोटी का टुकड़ा लेता और अंदर कुछ ऐसे खाता कि मानो वो रोटी के साथ और भी कुछ खा रहा है, जबकि उसके पास केवल रोटियाँ ही थी। उसके रोटी खाने के तरीके को देखकर आसपास में बैठे हुए लोग भी हैरान हो गए। वो सोचने लगे कि आखिर ये झूठ मूठ का रोटी के टुकड़े को टिफ़िन में डालकर क्यों खा रहा है। अतः एक व्यक्ति से रहा नहीं गया तो उसने युवक से पूछा कि भाई साहब, आप ऐसा क्यों कर रहे हैं? तुम्हारे पास सब्ज़ी है नहीं, फिर भी तुम रोटी के टुकड़े को बार बार टिफ़िन में डालकर क्यों खा रहे हो? उस युवक ने जवाब दिया, इस टिफ़िन में सब्ज़ी नहीं है, लेकिन मैं ये सोचकर खा रहा हूँ कि इसमें बहुत सारा अचार है। मैं अचार के साथ रोटी को खा रहा हूँ। फिर उस व्यक्ति ने पूछा, इस खाली टिफ़िन में अचार मानकर खाने से क्या आपको अचार का स्वाद मिल पा रहा है? युवक ने उत्तर दिया, हाँ, बिल्कुल आ रहा है। मैं रोटी के साथ अचार खा रहा हूँ और मुझे अच्छा भी लग रहा है। उस युवक की बात को दूसरे यात्रियों ने भी सुना और उनमें से एक यात्री बोला, जब सोचना ही है तुमको तो अचार की जगह मटर पनीर क्यों नहीं सोचते हो? इसका भी स्वाद तुम्हें मिल जाएगा। तुम्हारे कहने के अनुसार तुमने यदि अचार सोचा तो अचार का स्वाद आया, यदि और अधिक अच्छी चीज़ों के बारे में सोचते तो उनका भी स्वाद तुम्हें मिल जाता। यदि तुम्हें सोचना ही था तो छोटा क्यों सोचो, बड़ा सोचो, वो भी तुम्हें मिल जाएगा। इस कहानी से हमें शिक्षा मिलती है, जैसा सोचेंगे वैसा मिलेगा, छोटा सोचेंगे तो छोटा मिलेगा। इसलिए जीवन में बड़ा सोचना चाहिए, सपने बड़े दिखने चाहिए। छोटा सोचने में भी उतनी ही मेहनत लगेगी, इसलिए जब सोचना चाहिए तो हमेशा बड़ा सोचना चाहिए। दोस्तों, अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।